Rohit Sharma ने बल्लेबाजों को बताया हार का जिम्मेदार, कहा हम कोई बहाना नहीं बना सकते। भारत एक सौ छियासी रन बनाए। बांग्लादेश की टीम एक समय 136 रन पर 9 विकेट गंवाकर संघर्ष कर रही थी। उसके बाद मेहदी हसन मिराज ने मुस्तफिजुर रहमान के साथ मिलकर टीम को जीत दिला दिला दी। भारतीय कप्तान Rohit Sharma ने बांग्लादेश के खिलाफ पहले वनडे में मिली हार के लिए बल्लेबाजों को जिम्मेदार बताया। ढाका के मीरपुर में कम स्कोर वाले मैच में टीम इंडिया को एक विकेट से हार मिली। Rohit Sharma ने कहा कि टीम की बल्लेबाजी की विफलता पर अफसोस जताया। उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों को यह समझना होगा कि कैसे खेलना है। भारतीय बल्लेबाज बांग्लादेशी स्पिनर्स का सामना ठीक से नहीं कर पाए। शाकिब अल हसन ने पांच लिए। वहीं मेहदी हसन मिराज ने एक विकेट अपने नाम किया। इस पर Rohit Sharma ने कहा, हमें इस बात पर ध्यान देना होगा कि इस तरह की परिस्थितियों में हम स्पिन गेंदबाजों का सामना कैसे करेंगे। यह हमारे अंदर है। हम इसी तरह की परिस्थितियों में खेलकर बड़े हुए हैं। सब कुछ दबाव झेलने को लेकर है। रोहित ने कहा, टीम को 30-40 रन और बनाने थे। भारत ने मैच में एक सौ छियासी रन बनाए। बांग्लादेश की टीम एक समय 136 रन पर 9 विकेट गंवाकर संघर्ष कर रही थी। उसके बाद मेहदी हसन मिराज ने मुस्तफिजुर रहमान के साथ मिलकर टीम को जीत दिला दी। रोहित ने इस बारे में बात नहीं की। उन्होंने कहा कि टीम ने रन ही कम बनाए थे। रोहित का मानना है कि अगर टीम ने 30-40 रन और बनाए होते तो अंतर पैदा हो सकता था। रोहित ने की गेंदबाजों की तारीफ। रोहित ने कहा, राहुल और वॉशिंगटन सुंदर की पारियों की बदौलत हम वहां तक पहुंचे। दुर्भाग्य से हमने मध्य के ओवरों में ज्यादा विकेट गंवा दिए। उसके बाद से वापसी करना आसान नहीं होता। भारतीय कप्तान ने गेंदबाजों की जमकर तारीफ की। उन्होंने कहा कि यह काफी नजदीकी मुकाबला था। हमने गेंद से मैच में अच्छे से वापसी की, लेकिन बल्लेबाजी सही नहीं कर पाए। हमने अच्छी गेंदबाजी की और उन्हें अंत तक दबाव में रखा।